हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जिसे आप दो चार दिन स्टोर करके रख सकते हो और खाने में तो इसका कोई मुकाबला ही नहीं। इतना ज़्यादा ये ज़ोरदार लगता है कि यदि आप एक बार बनाएंगे तो बार बार लगेगा कि इस रेसिपी को बनाएं। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को आज हम बनाएंगे सूजी से। उसके लिए क्या करना है, एक कप सूजी लेना है। कोई सा भी सूजी ले लें, जो सूजी है वो ले लें। आप मेज़र कटोरी से भी कर सकते हैं। अब एक कप सूजी में आधा कप पानी डालेंगे और पानी में एकदम गर्म रहेगा, उबला हुआ पानी। उबला हुआ पानी डालने से क्या होता है, सूजी फूलता तो है ही, साथ में इसमें थोड़ा सा चिपचिपापन आ जाता है और अच्छी तरह से एकदम सॉफ्ट होके फूलेगा। तो 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। जब तक सूजी फूल रहा है तब तक एक मसाला बनाना है। तो क्या करेंगे, आधा चम्मच ले लेंगे खड़ा धनिया, आधा चम्मच कच्चा जीरा, आधा चम्मच सौंफ। सौंफ की क्वांटिटी आप आधा चम्मच से कम भी रख सकते हैं। साथ में छः से सात काली मिर्च, काली मिर्च से हल्का तीखापन आता है, और दो पीस लौंग। लौंग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इन सारे मसाले को भूनेंगे, हल्का कलर चेंज होने तक भूनना है। दो से तीन मिनट में ही ये मसाले ना अच्छी तरह से भुन गए हैं, कलर भी एकदम पूरा चेंज हो गया है। बहुत ज़्यादा हमने कलर चेंज नहीं किया है। तो अब क्या करेंगे, मिक्सी का जार में डाल के पीस लेंगे। अब पीसना है तो पानी डाल के नहीं पीसना है, सूखा ही पीसना है। जब तक वो मसाला को हमने भूना और पीसा तब तक ये सूजी भी अच्छी तरह से फूल गया। फूलने के बाद थोड़ा सा और सख्त हो गया है। तो जैसे आप हाथ में लेंगे ना, एकदम पूरा चिप चिप लगेगा। तो अब इसमें बाइंडिंग के लिए डालना है गेहूं का आटा। तो क्या करेंगे, एक कप सूजी में आधा कप आटा डालेंगे। आटा डालने से बहुत ही अच्छा बाइंडिंग आता है। अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हल्का सा क्रश करके डालें। क्रश करके डालने से क्या होता है कि और भी ज़्यादा फ्लेवर उभर के आता है। अब डालना है जो मसाले को हमने भून के रखा था और दरदरा पीस के वो मसाला। ये मसाला ना बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल रहता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल डालने से देखने में तो सुंदर लगता ही है, साथ में खाने में भी अच्छा लगता है। अब हमें डाल देना है दो चम्मच देसी घी। देसी घी डालने से ये खस्ता बनेगा। आप घी ही डालें, यदि किसी कारण घी नहीं है तभी आप तेल डालें, क्योंकि घी में ये रेसिपी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके मिलाने से पहले हमें एक चीज़ डालना है। इसमें अब क्या डालेंगे, एक चुटकी खाने का सोडा, जिसको हम लोग मीठा सोडा कहते हैं। मीठा सोडा डालने से ये थोड़ा सा ना मतलब सॉफ्ट के साथ साथ अच्छा खमीर आता है, इसीलिए डालते हैं, खस्तापन आता है। तो बस अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करना है, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। यदि कभी ऐसा लगे कि थोड़ा सा ये गीला लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा और गेहूं का आटा डाल दें। बस मसल मसल के मिक्स करना है।
अब ये पूरा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है और डो के फॉर्म में आ गया है। जैसे हम लोग आटा का लोई बनाते हैं ना, बस वैसे ही है, सॉफ्ट भी है। तो अब इसे ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। हो सके तो 15 मिनट भी रख सकते हैं। 15 मिनट में ये पूरी तरह अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। 15 मिनट बाद जब हमने कवर हटाया तो इसका पूरा कलर ही चेंज हो गया था। तो हल्का हल्का हाथ से इस तरह से मसल दिया और आप देख सकते हैं जैसे खींच रहे हैं तो इसमें लोच आ गया है, लचीलापन। तो एक बार इस तरह से हाथ से मिक्स कर लेते हैं। तो अब इस लोई को हमें बेलना है। उसके लिए क्या करेंगे, लोई लेंगे और लोई में अभी कुछ भी नहीं डालना है, बस नॉर्मल बेल लेंगे बड़े साइज़ का। अब हमने एकदम बड़े साइज़ का बेल लिया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, आधा चम्मच घी डालेंगे इस तरह से। घी डाल के हाथ से फैला लेंगे। बहुत ज़्यादा घी नहीं लगता है, ऐसा ना समझें कि बहुत इसमें घी की जगह आप तेल भी डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा सूखा आटा इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। इसलिए ये प्रोसेस कर रहे हैं ना कि इसे लेयर निकलता है। यदि आप ये प्रोसेस नहीं करेंगे ना तो लेयर आपका खुल के नहीं आएगा। तो आप फोल्ड करेंगे तो फोल्ड एकदम सिंपल तरीके से करना है। एक बार हमने फोल्ड कर लिया, इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगाएंगे, घी लगा के फिर से सूखा आटा लगाएंगे। यही प्रोसेस करते रहना है जब तक फोल्ड नहीं हो जाता है पूरा तब तक। फिर से घी लगाएंगे और फिर सूखा आटा लगाएंगे। एक एक बूंद घी लगाना है कि आटा चिपक जाए। अब इस तरह से हल्का हल्का हाथ से प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद फिर से एक बार थोड़ा सा घी लगा लेंगे और घी के ऊपर फिर थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल कर देंगे और फोल्ड कर देंगे। एकदम सिंपल है, जितनी अच्छी तरह से आप करेंगे फोल्ड उतना अच्छा आपका लेयर निकलेगा। बस इस तरह से फोल्ड कर देना है और हल्का सा रोल टाइप का कर देना है। अब हाथ से इस तरह से रोल कर देंगे कि हल्का सा मिल जाए, बस इतना ही करना है। अब इसे हम भाप में पकाएंगे। उसके लिए एक जाली वाली प्लेट लेंगे और जाली वाली प्लेट के ऊपर इस तरह से रख देंगे। पकाने का तरीका है कि आप एक कढ़ाई में पानी लें, पानी में स्टैंड डाल के ये प्लेट रख दें, रख के ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 से 12 मिनट भी लग सकता है। 10 से 12 मिनट हो गया, कवर हटा लेते हैं। आप देख सकते हैं पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। पकने के बाद और अच्छे से एकदम कलर चेंज हो गया। अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब ये पूरी अच्छे से ठंडा हो गया है तो बस अपने मनपसंद साइज़ में कट कर लें इस तरह से। सारे पीसेस तो कट हो चुके हैं, तो मैं आपको एक पीस उठा के दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी तरीके से इसमें लेयर आया है। जब आप इसे फ्राई करेंगे ना, अभी तो लेयर कुछ भी नहीं दिख रहा है, फ्राई करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से खुल जाएगा। तो बीच में एक बार इस तरह से कट कर देते हैं, क्योंकि आज मैं इसे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना रही हूँ, इसलिए कट करके फ्राई करूँगी। तो आज मैं क्या बना रही हूँ, बाफला बाटी, मसाला बाफला बाटी। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आप इसे सब्जी या फिर दाल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो अब एक कढ़ाई में घी गरम करना है। जब घी पूरी अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो बाफला बाटी को इस तरह से डाल के फ्राई कर लेंगे। एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। आप चाहें तो इसमें तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। अब इसे पलट पलट के फ्राई करेंगे।
अब ये पूरी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। फ्राई होने के बाद कलर भी चेंज हो गया और आप देख सकते हैं लेयर कितनी अच्छी तरह से खुल के आया है कि आप जैसे आप अलग करना चाहेंगे वैसे ही अलग हो जाएगा। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और निकाल के बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब ये सारा बाफला बाटी बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खा सकते हैं। अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है इसलिए मैं आपको तोड़ के नहीं दिखा सक रही हूँ, जो थोड़ा सा ठंडा लगा वही दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।